दोस्तो अब बात करेंगी IPC section 288 की यानि की दारा 288 की दोस्तो अगर कोई व्यक्ति किसी मकान या फिर किसी बवन इत्यादी का निर्मान कर रहा है या फिर कोई घर बना रहा है कोई रूम बना रहा है या किसी भी मकान की किसी बिल्डिंग की किसी ओफिस की मरम्मत कर रहा है तो ऐसा कारे बहुत ही सावधानी से किया जाना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर ऐसे कारे में कोई लापरवाई की जाती है यानि कि कोई उतावलेपन से या कोई लापरवाई से ऐसा कारे कर दिया जाता है जिससे क्या है कि किसी अन्य व्यक्ति के जीवन को कोई नुक्सान हो या कोई अन्य व्यक्ति का जो जीवन है वो संकट में पड़ जाए या फिर अन्य व्यक्ति के जीवन को नुक्सान होने की संभावना हो तो फिर ऐसा कार्या IPC के section 288 के तहट अपराद माना जाएगा क्योंकि अगर कोई व्यक्ति अपने घर का अपने ओफिस का निर्मान करवा रहा है या फिर अपने ओफिस को अपने घर को अपनी बिल्डिंग को मरम्मत करवा रहा है तो ऐसा कार्या लापरवाई से नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि अगर ऐसा कार्या लापरवाई और उतावलेपन से किया जाता है जिस से क्या है कि किसी अन्य व्यक्ति के जीवन को कोई नुक्सान हो या फिर नुक्सान होने की संभावना हो तो ऐसा कार्य IPC के तहद अपराद की कैटेगरी में आता है दोस्तो ऐसे कार्य के लिए IPC Section 288 के तहद दंड का प्रावधन किया गया है अगर कोई व्यक्ति IPC Section 288 के तहद दोशी पाया जाता है तो दोसी पाये जाने वाले व्यक्ति को इस सेक्षन के तहट 6 महीने तक की जेल पलस जुरुआने से जो 1000 रुपे तक का हो सकता है या फिर दोनों से धंडित किया जाता है